नमस्कार दोस्तों, जय Jagannath। Beautiful garden of Chumki में आप सबका स्वागत है। आज एक बहुत ही उम्दा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र के बारे में बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये है leaf mould. Leaf mould एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है जो आप अपने प्लांट्स में यूज कर सकते हैं और ये आप, आपके जो प्लांट्स है उसको हेल्दी बनाता है और प्लांट अगर हेल्दी बनेगा तो ऑब्वियसली उसमें फ्रूटिंग फ्लावरिंग बहुत ही ज़्यादा होंगे। मैं हमेशा बोलती हूँ कि मैं अपने सारे प्लांट्स में ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र यूज करना थोड़ा ज़्यादा पसंद करती हूँ और ये सब ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र जो है वो मैं खुद ही बनाती हूँ। leaf mould हो, वर्मी compost हो या फिर जो मस्टर्ड केक सोल्यूशन, बादाम केक सोल्यूशन, सब कुछ मैं अपने ये सब जितने सारे ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है सब मैं अपने प्लांट्स में यूज करती हूँ। तो ये जो leaf mould है वो कैसे मैं बनाती हूँ ये आप पूरा प्रोसेस आपको दिखाऊंगी। तो ये आप जो देख रहे हैं जंगल, ये मेरे घर के साइड में ही है। ये साइड में जंगल नहीं बोल सकते, लेकिन सब पौधे इधर हैं क्योंकि हमारा जो घर है ये क्वार्टर है, ये पूरा लास्ट में आता है, तो उसके साइड में एक छोटा सा जंगल की तरह ये बन गया है। इसमें आपको नीम का पौधा, बरगद का पौधा, पीपल का पौधा सब मिल जाएंगे। देखिए ये मेरा घर है और उसके साइड में ही वो जंगल है। तो मैं क्या करती हूँ ना, उधर से ही सूखे पत्ते कलेक्ट करके पहले ले आती हूँ। आप सबको पता है जितने सारे पेड़ हैं उनको वो सब साल में दो बार उनका पतझड़ का मौसम होता है, मार्च और अप्रैल और नवंबर और दिसंबर। तो मैं तो नवंबर दिसंबर में मुझे टाइम नहीं मिलता है बनाने का, तो इसीलिए मैं मार्च और अप्रैल में जब पतझड़ का मौसम आता है तो फिर सारे पत्ते कलेक्ट करके उसका मैं leaf mould fertilizer बना देती हूँ। और ये क्योंकि ये बनने में ही बहुत स्लो रिलीज, ये जो स्लो प्रोसेस होता है, पाँच छः से सात महीना आप लोगों को लग जाएगा ये leaf mould बनाने के लिए। तो ये सारा जितना सारा पत्ते मैंने कलेक्ट किया है उसको आप लोगों को क्या करना है, बोरी में आप लोगों को ऐसे भर देना है। बोरी में भर सकते हैं, नहीं तो पॉलीथीन भी आप यूज कर सकते हैं, लेकिन बोरी क्योंकि हवादार जाली जाली होता है, हवा का आवागमन उसमें बना रहता है। अगर आप पॉलीथीन में रखेंगे तो फिर उसमें आपको छेद करना पड़ेगा, ये आप याद रखिए। तो फिर पहले ये जितने सारे पत्तियां हैं उसको आपको क्या करना है ना, ऐसे बोरी में पूरा भर देना है। बोरी हो या प्लास्टिक हो, जो जहाँ पे भी आप पत्तियां डालेंगे उसके बाद पानी देना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, पानी आपको डालना ही पड़ेगा। इसका एक बहुत ही बड़ा कारण है, क्या होता है ना, सूखी पत्तियों में कार्बन और नाइट्रोजन का जो रेशियो होता है वो क्या होता है ना, कार्बन कार्बन बहुत ज़्यादा मात्रा में है और नाइट्रोजन बहुत ही कम मात्रा में है। क्योंकि नाइट्रोजन कम है तो उसमें बैक्टीरियल डिकम्पोजिशन है ना थोड़ा मुश्किल होता है, इसीलिए सूखी पत्तियों में हम लोग पानी डालते हैं ताकि फंगस जो उत्पन्न होगा उसमें तो उसी के सहारे ही ये पत्तियां जो है वो डिकम्पोज होंगे, तो इसीलिए उसमें पानी डालना बहुत ही ज़रूरी है। पानी डालने के बाद आप लोगों को उसको बांध के अच्छे से उसको रख देना है। ये इसको पूरा जो उसका फर्टिलाइज़र बनने में, leaf mould बनने में पूरा सात महीना आठ महीना ऐसे लग जाता है। तो इसीलिए बीच-बीच में आपको निकाल के उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आप लोगों को फिर से बांध के रख देना है। देखिए ये मैंने एक कोने में उसको रख दिया है। तो ये जो है ये सात महीने बाद का है। देखिए पत्ते पूरा डिकम्पोज हो गए हैं और इसी बीच में बीच-बीच में एक महीने दो महीने में मैं निकाल के उसमें थोड़ा पानी डालती रहती थी।
अभी ये बनके पूरा तैयार हो गया है, लेकिन थोड़ा थोड़ा पानी है इसमें। देखिए थोड़ा सॉगी टाइप का है, गीला गीला, तो उसको मैं कुछ नहीं, धूप में आप लोगों को सुखा देना है दो से तीन घंटा, तो ये हमारा रेडी हो जाएगा। धूप में सुखाने के बाद उसको आपको डंडे से नहीं तो हाथ से पूरा क्रश करना पड़ेगा। ऐसे देखिए हाथ से अच्छे से रगड़ रगड़ के आप लोगों को क्रश कर देना है। ये आप इतना दिन से पूरा उसका डिकम्पोज जो हुआ है पूरा अच्छे से हो गया है, तो अब कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा, आसानी से ये हो जाएगा। तो धूप में सुखाना थोड़ा ज़रूरी है, क्योंकि नहीं तो फिर पानी होगा तो फिर वो ख़राब हो सकता है। तो इसीलिए आप लोगों को थोड़ा धूप में सुखा दीजिए, उसके बाद उसको अच्छे से क्रश कर दीजिए। क्रश करने के बाद और एक प्रोसेस आप लोगों को करना है। इसको क्या करना है, एक छन्नी के मदद से या फिर बोल सकते हैं सीव के सहारे उसको आप लोगों को छान देना है। पूरा पाउडर फॉर्म में उसको आप लोगों को यूज करना है। ये देखिए मैंने सीव ले लिया है। उसके बाद आप लोगों को ऐसे छानना है उसको। देखिए नीचे नीचे निकलेगा उसका छोटा छोटा पार्टिकल्स जो निकलेगा, देखिए ये तो पूरा ये पाउडर फॉर्म में आप लोगों को यूज करना है। अभी थोड़ा जान लेते हैं कि leaf mould में क्या-क्या फायदे हैं, किस लिए आप अपने पौधे के लिए इसको यूज करेंगे। तो ये leaf mould बहुत ही हल्का होता है और हल्के होने के बावजूद भी अधिक मात्रा में वाटर होल्ड करने की कैपेसिटी इसका है। तो मिट्टी में वाटर होल्ड करने की कैपेसिटी ये बढ़ाता है। इसमें पोषक तत्वों की मात्रा बहुत नहीं होता है, अधिक मात्रा में नहीं होता है, लेकिन ये हवा और पानी ये दोनों को एक साथ होल्ड करके रखती है। और इसमें ढेर सारे ह्यूमिक एसिड भी होते हैं। और ह्यूमिक एसिड आपके प्लांट्स के लिए कितने ज़रूरी हैं ये तो आप लोगों को बोलने का, बोलने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पिछले बहुत सारे वीडियो में मैं वो ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अभी बता देती हूँ, आप अपने पॉटिंग मिक्स में ये जो पत्तों का फर्टिलाइज़र है या फिर आप leaf mould बोल सकते हैं, इसको क्यों ऐड करेंगे ना। इसको अगर आप अपने पॉटिंग मिक्स में ऐड करेंगे तो ये आपके पॉटिंग मिक्स को हवादार तो बनाएगा ही, उसके साथ ही उसका वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी बढ़ाएगा, सॉइल का टेक्सचर को इम्प्रूव करेगा और सॉइल का जो टेम्परेचर है उसको भी वो मेंटेन करके रखता है। और हर तरह का न्यूट्रिएंट जो आप, आपके पौधे के लिए ज़रूरी है, हर तरह का न्यूट्रिएंट उसमें थोड़ी-थोड़ी मात्रा में होता है। और सॉइल में ह्यूमस की मात्रा को बढ़ाता है, जो कि ये ह्यूमस आप लोगों को पता है जो रूट ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है और प्लांट को हेल्दी बनाता है, उसकी प्रोडक्टिविटी जो है उसको बढ़ाता है।
Leaf mould fertilizer acidic nature का होता है, तो इसीलिए जितने सारे एसिडिक नेचर वाले पौधे होते हैं उसमें आप इसको यूज करें और इसको महीने में एक बार यूज करें, क्योंकि ये थोड़ा स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र है। देखिए ये मैंने मेरा स्ट्रॉबेरीज, इसमें भी मैंने एक एक मुट्ठी दे दिया है। तो ये सब जितने सारे प्लांट्स है उसमें आप एक एक मुट्ठी सब में यूज करें। जितने सारे एसिडिक नेचर वाले पौधे होते हैं जैसे कि रोज, हिबिस्कस, कैमेलिया, एजेलिया, सब में आप ये leaf mould fertilizer यूज कर सकते हैं। ये देखिए मेरे कैमेलिया के प्लांट्स, उसमें कैमेलिया के जो प्लांट्स हैं देखिए उसमें बर्ड्स आने लगे हैं। कुछ ही दिनों में इसमें भी फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। तो बहुत ये ये बहुत ही सुंदर फूल होता है दोस्तों। आगे आने वाले वीडियो में मैं उसका केयर आप लोग कैसे लेंगे वो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। और जब उसका फ्लावरिंग आ जाएगा तभी भी मैं उसका जो वीडियो है उसको आप, आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और ये मेरे अजेलिया के प्लांट्स देखिए, इसमें भी मैं सब में एक एक मुट्ठी दे दूंगी। और मेरे जितने सारे रोजेस हैं, हिबिस्कस हैं, सब में मैं एक एक मुट्ठी आज दे दूंगी।
अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ये जो leaf mould है उसको मैं और किस लिए यूज करती हूँ ना, इसको मैं इंडोर प्लांट्स का जब पॉटिंग मिक्स तैयार करती हूँ तब इसको मैं यूज करती हूँ। उसमें मैं गार्डन सॉइल का यूज बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। इस जो पॉटिंग मिक्स तैयार करती हूँ इंडोर प्लांट्स के लिए उसमें मेरा रहता है 25% leaf mould, 50% river sand, 20% vermi compost और 5% जो होता है उसमें होता है single super phosphate, seaweed granules और नीम खली। तो इस तरह मैं अपने इंडोर प्लांट्स का जो पॉटिंग मिक्स है वो तैयार करती हूँ। Leaf mould की मात्रा आप देख सकते हैं मैंने 25% यूज किया है और गार्डन सॉइल का बिल्कुल भी यूज नहीं किया है। तो मैं अभी थोड़ा एक मेरा इंडोर प्लांट में लाई हूँ नर्सरी से, उसको आप लोगों को रिपोर्टिंग करके दिखाऊंगी। होल को पहले आप लोगों को कोई भी ठिकरी के सहारे बंद कर देना है। उसके बाद थोड़ा सा पॉटिंग मिक्स डाल दीजिए और जो पौधा लाए हैं उसके बाद उसको आप उस धीरे से उसके ऊपर रख लीजिए। उसको ज़्यादा छेड़िए मत उसके रूट बॉल को, क्योंकि उससे क्या होता है पौधा शौक में चला जाता है। तो धीरे से अच्छे से आप लोगों को उसको रख देना है और उसके बाद फिर से उसमें पॉटिंग मिक्स भर देना है। पॉटिंग मिक्स भरने के बाद आप लोगों को एक टूल के सहारे क्या करना है, ऊपर नीचे करके एयर पॉकेट्स निकाल देना है। एयर पॉकेट्स निकालना भी बहुत ज़रूरी है। उसके बाद फिर से आप लोग उसमें पॉटिंग मिक्स डाल दीजिए, उसको अच्छे से भर दीजिए और उसके बाद आप लोगों को पानी देना है। सिंपल प्लेन पानी आप मत दीजिए पहली बार। उसमें जो मैं अभी पानी दूंगी उसमें मैंने मिलाया है साफ 2 ग्राम पर लीटर, Epsom salt 2 gram पर litre, humic acid 1 gram पर लीटर और हाइड्रोजन पेरोक्साइड 0.25 ml पर लीटर।
ये ये लिक्विड पौधे को रिपोर्टिंग शॉक में जाने के लिए नहीं देता है और उसके बाद आप लोगों को उसमें प्लेन पानी भी दे देना है। तो इस तरह आप लोगों को पता चल गया होगा मैं leaf mould का यूज कैसे करती हूँ अपने गार्डन में। तो आप लोगों ने जान लिया कैसे मैं leaf mould तैयार करती हूँ। बहुत ही आसान है, आप खुद भी अपने गार्डन के लिए ये leaf mould तैयार कर सकते हैं और अपने पौधे में इसको यूज कीजिए। देखिए आपका पौधा कितना हेल्दी बनेगा। और आखिरी में थोड़ा प्रूनिंग के बाद मैं दिखा देती हूँ मेरे गार्डन का हाल। आप लोगों ने देखा होगा पूरा जितने सारे रोजेस है सबको मैंने प्रूनिंग कर दिया था। अभी उसमें बर्ड्स और लीव्स, नए नए लीव्स सब आने लगे हैं और मेरा गार्डन अभी पूरा भरा भरा लगने लगा है। आज का ब्लॉग यहीं पे रखते हैं। आशा करती हूँ आज का इन्फॉर्मेशन आप लोगों को अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो please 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 do like share and subscribe my channel. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, Gardening करते रहिए, मेरे साथ जुड़े रहिए। Bye bye, thank you for watching.